देखो यार, आप हैरान होंगे कि मैट्रिक क्लास का पहला इम्तिहान बर सग़ीर पाको हिंद में अट्ठारह सौ अट्ठावन में हुआ और बरतानवी हुकूमत ने यह तय किया कि बर सग़ीर के लोग हमारी अकल से आधे होते हैं, इसलिए हमारे पासिंग मार्क्स पैंसठ हैं तो बर सग़ीर वालों के लिए ये बत्तीस इशारिया पाँच होने चाहिए। दो साल बाद यानी 1860 में असातिज़ा की आसानी के लिए पासिंग मार्क्स तैंतीस कर दिए और हम ताहाल भी उन्हीं तैंतीस नंबरों से अपने बच्चों की ज़हानत तलाश करने में मसरूफ़ हैं। आप जापान की मिसाल ले लें, तीसरी जमात तक बच्चों को सिर्फ एक ही मजमून सिखाया जाता है और वो है अखलाकियात और अदब। हज़रत अली ने फरमाया, जिसमें अदब नहीं उसमें दीन नहीं। मुझे नहीं मालूम कि जापान वाले हज़रत अली को कैसे जानते हैं और हमें अभी तक उनकी ये बात मालूम क्यों ना हो सकी। बहरहाल इस अमल की ज़िम्मेदारी फ़िलहाल जापान वालों ने ली है। हमारे एक दोस्त जापान गए और एयरपोर्ट पर पहुंचकर उन्होंने अपना तारुफ़ करवाया कि वो एक उस्ताद हैं और फिर उनको लगा कि शायद वो जापान के वज़ीर आज़म हैं। ये है कौमों की तरक्की और उरूज ज़वाल का राज। इशफाक अहमद साहब को एक दफ़ा इटली में अदालत जाना पड़ा और उन्होंने भी अपना तारुफ करवाया कि मैं एक उस्ताद हूँ। वो लिखते हैं कि जज समेत कोर्ट में मौजूद तमाम लोग अपने नशिस्तों पर खड़े हो गए। उस दिन मुझे मालूम हुआ कि कौमों की इज़्ज़त का राज उस्तादों की इज़्ज़त में है। आप यकीन करें कि उस्तादों की इज़्ज़त वही कौम देती है जो तालीम को इज़्ज़त देती है और अपनी आने वाली नस्लों से प्यार करती है। जापान में मुआशरती उलूम पढ़ाई नहीं जाती क्योंकि ये सिखाने की चीज़ है और वो अपनी नस्लों को बहुत बखूबी से मुआशरत सिखा रहे हैं। जापान के स्कूलों में सफाई सुथराई के लिए बच्चे और असातिज़ा खुद ही ये तमाम करते हैं। सुबह आठ बजे से स्कूल आने के बाद से दस बजे तक पूरा स्कूल बच्चों और असातिज़ा समेत सफाई में मशगूल रहता है। दूसरी तरफ आप हमारा तालीमी निज़ाम मुलाहिज़ा करें जो सिर्फ नकल और छपाई पर मुश्तमिल है। हमारे बच्चे पब्लिशर बन चुके हैं। आप तमाशा देखें, जो किताब में लिखा होता है असातिज़ा उसी को बोर्ड पर नकल कराते हैं, बच्चे दोबारा उसी को कापी पर छाप देते हैं। असातिज़ा उसी नकल शुदा और छपे हुए मवाद को इम्तिहान में देते हैं, खुद ही अहम सवालों पर निशान लगवाते हैं और ख़ुद ही पेपर बनाते हैं और ख़ुद ही उसको चेक करके ख़ुद नंबर भी देते हैं। बच्चे के पास या फेल होने का फ़ैसला भी वो खुद करते हैं और माँ बाप इस नतीजे पर तालियां बजा बजा कर बच्चों को ज़हीन और काबिल होने के गुण गाते हैं और जिनके बच्चे फेल हो जाते हैं उस नतीजे पर अफसोस करते रहते हैं और अपने बच्चे को कुंद ज़हन का ताना देते रहते हैं। आप ईमानदारी से बताएं, इस सब काम में बच्चे ने क्या सीखा सवाए नकल करने और छापने के? हम चौदह से तेरह साल तक बच्चों को कतार में खड़ा करके असम्बली करवाते हैं और वो स्कूल से फारिग होते ही कतार को तोड़कर अपना काम करवाते हैं। जो जितने बड़े स्कूल से पढ़ा हुआ आता है कतार को रोनते हुए सबसे पहले अपना काम करवाने का हुनर जानता है। हम पहली से लेकर दसवीं तक अपने बच्चों को सोशल स्टडीज़ पढ़ाते हैं और मुआशरे में जो कुछ हो रहा है वो बताने और समझाने के लिए काफ़ी है कि हमने कितना सोशल होना सीखा है। स्कूल में सारा वक्त साइंस रटते गुजरता है और आपको पूरे मुल्क में कोई साइंसदान नामी चीज़ नज़र नहीं आएगी, क्योंकि बदकिस्मती से साइंस सीखने की और ख़ुद तजर्बा करने की चीज़ है और हम इसे भी रट्टा लगवाते हैं।
मेरा ख्याल है कि स्कूल्स के प्रिंसिपल साहिबान और ज़िम्मेदार असातिज़ा कराम को सर जोड़ कर बैठे, इस गले सड़े और बोसीदा निज़ाम को तालीमी निज़ाम से उठा करके बाहर फेंके, बच्चों को तोता बनाने के बजाय काबिल बनाने के बारे में सोचें।